हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। हमने एक नई Playlist शुरू करी है जिसका नाम है sylow पी ग्रुप। ठीक है, उससे रिलेटेड जो भी थियरम्स होंगे वो सब हम इसके अंदर कंप्लीट करेंगे। थियरम्स हो, एग्जाम्पल हो, टॉपिक हो, डेफिनेशन हो, whatever it is. Okay, so हमने लास्ट दो लेक्चर्स कंप्लीट किए हैं, उसमें मैंने बात करी है what is P group. ठीक है, फिर उससे रिलेटेड एक थियरम देखे होंगे और आज हम शुरू करने वाले हैं very important topic and that is Sylow P subgroup. और जो आपका बहुत ही फेमस थियरम है कि Sylow का 1st theorem क्या कहता है, वो भी आज इसी लेक्चर में हम कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक है, सो लेट गेट स्टार्टेड। सबसे पहले मैं बात करूंगी कि आपका sylow p subgroup क्या होता है। क्या कहा मैंने? Sylow p subgroup. इससे पहले हमने पी ग्रुप की बात करी थी, तो पी ग्रुप वो होता था जिसमें आपका जो ग्रुप है उसके सारे एलिमेंट्स के जो ऑर्डर होंगे वो पी की फॉर्म में होंगे। फिर हमने एक थियरम भी देखा था कि अगर ग्रुप का ऑर्डर पी की पावर में है तो वो पी ग्रुप कहलाता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो बात हो रही है वो सब ग्रुप की हो रही है। तो पहले हम जो है इसका डेफिनेशन देखते हैं। मान लेते हैं पी कोई प्राइम नंबर है। Okay, so let P be a prime such that कि पी का पावर एन जो है वो जी के ऑर्डर को डिवाइड करता है और पी का पावर एन प्लस वन यानी कि उसका जो नेक्स्ट वाला पावर है वो जी के ऑर्डर को डिवाइड नहीं करता है। तो ऐसा सब ग्रुप जी का, जिसका हम नाम दे रहे हैं एच, ऐसा सब ग्रुप जी का जिसका ऑर्डर ये वाला, अ, नंबर हो, यानी कि order of H is equal to P की power N is called Sylow P subgroup of G, या फिर इसे पी Sylow सब ग्रुप भी कहते हैं। और इसके आगे हम इसको शॉर्टकट में कहेंगे पी एस एस जी, यानी कि पी Sylow subgroup of G. ठीक है, तो सिंपल सी बात है कि हम किसी सब ग्रुप एच को किसी ग्रुप जी का पी Sylow सब ग्रुप कब कहेंगे कि अगर पी की power n order of G को डिवाइड कर रही है, पी की पावर एन प्लस वन जो है वो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड नहीं कर रही है और एच का जो ऑर्डर है वो पी की पावर एन है, तो उस केस में हम पी को कहेंगे, सॉरी एच को कहेंगे कि it is P Sylow subgroup of G. ठीक है, एक चीज़ आपने यहाँ पे गौर कर ली होगी कि आपका जो जी है इसके बारे में ऐसा कुछ नहीं कहा है कि ये पी ग्रुप ही होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि देखो थोड़ी सी अगर हम एक एग्जाम्पल से मैं आपको समझाती हूँ कि मान लीजिए कोई जी है जिसका ऑर्डर जो है मान लीजिए कुछ ऐसा है टू का पावर क्यूब थ्री का स्क्वायर इंटू फाइव, ऐसा है मान लीजिए। ठीक है, तो इस केस में आ, जैसे कि मैं फ़िलहाल इसकी बात करती हूँ। ठीक है, सो जो टू का पावर थ्री है वो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करेगा, लेकिन टू का पावर फोर यानी कि थ्री प्लस वन वो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड नहीं करेगा। तो अगर कोई ऐसा सब ग्रुप है H, ठीक है, जिसका ऑर्डर टू की पावर थ्री है, तो हम इस H को कहेंगे कि ये टू Sylow सब ग्रुप है G का, जबकि आपका जो G है वो टू ग्रुप नहीं है। इसके अंदर, इस ग्रुप के अंदर टू भी है, थ्री भी है, थ्री, तीन क्या है, प्राइम नंबर्स हैं, ठीक है। तो एक चीज़ तो आपको क्लियर हो गई कि आपका जो G होना चाहिए ना, उस G के ऑर्डर में वो प्राइम नंबर तो होना चाहिए, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो G जो है वो P group हो, ठीक है। सो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि जो P सब ग्रुप होता है वो किसी भी ग्रुप का हम बोल सकते हैं, लेकिन जो P group होता है वो अलग डेफिनेशन है। क्लियर है ये बात, ठीक है। So this is Sylow P subgroup. अब थोड़ा सा हम जो है Sylow पी ग्रुप को रखते हैं बाजू में और अपने थ्योरम के स्टेटमेंट की तरफ चलते हैं, जो कि बड़ा ही फेमस थ्योरम है, Sylow's first theorem. Sylow का पहला थ्योरम क्या कहता है? सबसे पहले इसकी statement, let P be a prime and m be a positive integer such that p to the power m divides order of G, then there exists a subgroup H of G such that order of H is equal to p to the power m. बहुत ही अच्छी क्या कहते हैं इसकी स्टेटमेंट है। जैसे कि आपने लैग्रांज थ्योरम का स्टेटमेंट देखा होगा ना, लैग्रांजेस थ्योरम ऑफ ग्रुप है ना, ये क्या कहता है कि जो ऑर्डर ऑफ सब ग्रुप है वो G के ऑर्डर को डिवाइड करता है। अगर आप इस स्टेटमेंट को देखें तो ये एक तरह से इसका कॉन्वर्स है, पूरी तरह से कॉन्वर्स नहीं है, लेकिन ये प्राइम नंबर्स के केस में आप कह सकते हैं कि कॉन्वर्स है। क्या कह रहा है कि अगर कोई p की पावर m G के ऑर्डर को डिवाइड करता है तो इसका मतलब ये होता है कि ऐसा आपको सब ग्रुप मिलेगा, there exist subgroup H, जिसका ऑर्डर कितना हो, p की पावर m हो, है ना। जबकि लैग्रांज थ्योरम में ऐसा उसका जो कॉन्वर्स है वो हमेशा ट्रू नहीं होता है, यानी कि अगर कोई भी नंबर, यहाँ पे प्राइम की बात नहीं कर रही है, आ, कोई भी नंबर, अगर मैं कॉन्वर्स की बात करूँ, मान लीजिए m जो है वो ऑर्डर ऑफ g को डिवाइड करता है, तो ज़रूरी नहीं है कि m number का कोई सब ग्रुप हो, लेकिन अगर वो प्राइम नंबर है, ठीक है, अगर कोई प्राइम नंबर उस ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करता है तो उस केस में आपका जो लैग्रांजेस का थ्योरम है उसका कॉन्वर्स भी ट्रू होता है। यही एक तरह से आपकी sylow first theorem कहती है, ठीक है। फॉर एन एग्जाम्पल, जैसे कि अभी हमने एक एग्जाम्पल लिया था कि ऑर्डर ऑफ जी मान लीजिए टू की पावर थ्री, थ्री का स्क्वायर इंटू फाइव है, मान लीजिए कोई ऐसा ऑर्डर है uh, किसी ग्रुप का इस तरह से, ठीक है। तो इसमें आप देखोगे कि आपका प्राइम नंबर है टू थ्री फाइव, है ना। अब जो टू है वो भी इसके ऑर्डर को डिवाइड करता है, टू का स्क्वायर भी इसके ऑर्डर को डिवाइड करता है, टू का क्यूब भी इसको डिवाइड करता है, थ्री डिवाइड करता है, थ्री का स्क्वायर डिवाइड करता है, फाइव डिवाइड करता है। ये प्राइम है और इनके पावर्स में है। तो sylow theorem कहता है कि इन इन ऑर्डरों का सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। यानी कि कोई सब ग्रुप होगा जिसका ऑर्डर टू होगा, कोई सब ग्रुप ऐसा एग्जिस्ट करेगा इस जी का जिसका ऑर्डर चार होगा, आठ होगा, तीन होगा, नौ होगा, पाँच होगा, ठीक है। लेकिन ये ये नहीं बता सकता कि मान लीजिए मैं टू इंटू थ्री करती हूँ तो सिक्स है ना, अब सिक्स भी जो है इसके ऑर्डर को डिवाइड करता है, लेकिन सिक्स के बारे में ये नहीं बता सकता। तो प्राइम का जो मल्टीप्लिकेशन है उसके बारे में ये नहीं बता सकता, लेकिन जो प्राइम का पावर है उसके बारे में ये बता सकता है कि उस केस में जो लैग्रांज का कॉन्वर्स है वो ट्रू होगा, ठीक है। तो ये थी इसकी थ्योरम की स्टेटमेंट का मीनिंग। अब हम जो है इसका प्रूफ देखते हैं, जो कि आसान है अगर आप ध्यान दें तो। तो चलिए प्रूफ की तरफ चलते हैं। तो प्रूफ हम करेंगे बाय इंडक्शन मेथड। तो देखो, जब आपका ऑर्डर ऑफ जी जो है वो वन है तो उस केस के लिए तो ऑब्वियसली ये जो स्टेटमेंट है ये ट्रू हो जाता है। क्यों हो जाता है? देखिए, अगर ऑर्डर ऑफ जी वन है तो वन जो है वो जी के ऑर्डर को डिवाइड करेगा, है ना। और जी का जो है, अब जी अपने आप में एक सब ग्रुप है, है कि नहीं? तो एक हमारे पास ऐसा सब ग्रुप मिल गया जिसका ऑर्डर वन है, सिंपल सी बात है। तो अब हम बात करेंगे कि जब आपका जी का ऑर्डर एक से बड़ा होगा, ठीक है, तो उस केस में हम बात करेंगे। तो ऑब्वियसली बाय इंडक्शन शो करना है तो हम क्या करते हैं कि जैसे कि वन के लिए ट्रू होता है और मान लीजिए हमने m के लिए ट्रू कराना है तो m से लेस के लिए ट्रू मान के चलेंगे, फिर m के लिए ट्रू कराएंगे, इस तरह से, है ना। तो हम अज्यूम करेंगे कि मान लीजिए this statement is, it is is क्या लिखा हुआ है ना, assume it to be true for all subgroup with order less than order of G. हम क्या मान के चल रहे हैं कि हम जो है इस स्टेटमेंट को ट्रू uh, मान के चल रहे हैं उन सारे सब ग्रुप के लिए जिनका ऑर्डर जी से क्या है, लेस है, और उसकी मदद से हम जी के लिए भी होल्ड करा देंगे, ठीक है, इस थ्योरम का स्टेटमेंट। तो मान लेते हैं कि हमारे पास एक P की पावर m है जो ऑर्डर ऑफ g को क्या करती है, डिवाइड करती है, और हमने शो क्या करना है, हमने ये शो करना है कि हमारे पास एक ऐसा सब ग्रुप मिलेगा जिसका ऑर्डर क्या है, P की पावर m है, और हम अज्यूम करके क्या चलेंगे कि G का कोई ऐसा सब ग्रुप होगा जिसके लिए आ, ये वाला जो थ्योरम का स्टेटमेंट है ये होल्ड होता है, ठीक है। सो केस वन में हम क्या लेके चलेंगे, थोड़ा इसको आप ध्यान से देखेंगे तो केस वन में हम बात कर रहे हैं कि मान लीजिए P का पावर m जो है वो ऑर्डर ऑफ G को डिवाइड करता है, और अगर कोई ऐसा K सब ग्रुप है किसका, G का, ठीक है, ये कैसा सब ग्रुप है, प्रॉपर सब ग्रुप है G का, सच दैट कि k is not equal to zero, यानी कि प्रॉपर सब ग्रुप है, और ये जो P का पावर m है ना जो ऑर्डर ऑफ G को डिवाइड कर रहा है, यही P का पावर m जो है वो ऑर्डर ऑफ K को भी डिवाइड कर रहा है।
ठीक है, तो ये हम केस वन केस वन में लेके चल रहे हैं कि जो P का पावर m है ये इस K को भी, इस K के ऑर्डर को भी डिवाइड कर रहा है, और K क्या है, प्रॉपर सब ग्रुप है G का। अगर K जो है प्रॉपर सब ग्रुप है G का, तो ऑर्डर ऑफ K क्या हो जाएगा, ऑर्डर ऑफ G से लेस हो जाएगा, है ना। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि order of K is less than order of G, और हमने क्या कहा है कि ऐसे सब ग्रुप्स जो प्रॉपर सब ग्रुप हैं जी के लिए, उसके लिए ये जो थ्योरम का स्टेटमेंट है हम ये ट्रू लेके चलेंगे, ठीक है। सो बाय इंडक्शन, अब क्योंकि ये जो थ्योरम है हमने जो हाइपोथेसिस लेके चले हैं ये जो है इस के के लिए ट्रू होगा। सो बाय इंडक्शन इस के का एक सब ग्रुप ऐसा एच ज़रूर मिलेगा सच दैट कि order of H is equal to P की पावर एम, क्योंकि थ्योरम की स्टेटमेंट क्या कहती है कि if P to the power m divides that group, then this group has a subgroup H such that कि जिसका ऑर्डर कितना हो, P की पावर m होगा, ठीक है। अब सिंपल सी बात है कि आपका जो H है वो K में क्या है, सब ग्रुप है। So H is subgroup of K, ये आपका सब ग्रुप का साइन है, ठीक है। और K जो है वो किसका सब ग्रुप है, G का। तो इसका मतलब ये है कि आपका जो H हो गया वो किसका सब ग्रुप हो गया, G का हो गया। So H is subgroup of G, ठीक है। एंड सच दैट कि आपका जो ऑर्डर ऑफ H है वो कितना है, P की पावर m है। तो G के ऑर्डर से लेस जो K का ऑर्डर है उसके लिए हम ये हाइपोथेसिस लेके चले और हमने जो है G के लिए ही प्रूफ कर दिया कि G का एक ऐसा सब ग्रुप एग्जिस्ट कर रहा है H सच दैट कि इसका ऑर्डर क्या है, P की पावर m है। तो ये था आपका केस वन। अब केस टू ये भी हो सकता है कि हम यहाँ पे क्या लेके चले थे कि ये जो P की पावर m है वो इस सब ग्रुप को डिवाइड करता है, लेकिन ज़रूरी नहीं ना है ना कि हमेशा जो है ऐसा पॉसिबल हो, है कि नहीं। सो केस सेकेंड में हम बात करेंगे कि जब आपका P की पावर m जो है किसी भी प्रॉपर सब ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड ना करे। सेकेंड पार्ट की बात करते हैं कि जब P की पावर m जो है वो G के किसी प्रॉपर सब ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड ना करे, तो उस केस में हम इस थ्योरम को कैसे प्रूव करेंगे, ठीक है। तो उस केस में हमें जो है कुछ पुराने बेसिक कॉन्सेप्ट की मदद लेनी पड़ेगी, जैसे कि क्लास इक्वेशन। तो क्लास इक्वेशन आपको पता होना चाहिए कि जो ऑर्डर ऑफ जी होता है वो किसके बराबर होता है, order of Z G plus summation order of G divide by order of N A where A does not belongs to Z G. क्या है इसका मतलब, सिंपल सा मीनिंग है कि जहाँ पे जेड जी आपका क्या है, सेंटर है, है ना, centre, centre of group G. यहाँ पे एन ए क्या है, नॉर्मलाइजर है, किसका, ए का। So this is element A का नॉर्मलाइजर, और दोनों लगभग लगभग सेम चीज़ें हैं। सेंटर ऑफ जी का मतलब ये होता है कि रुको, आपको पता होना चाहिए, लेकिन बस बता रही हूँ क्योंकि कई बार ध्यान में नहीं रहता है। तो सेंटर ऑफ जी का मतलब होता है वो ऐसे एलिमेंट ग्रुप के, यानी कि x belongs to G such that कि x G is equal to G x for all G belonging to G. Simple सी भाषा में बोलूँ तो कि ऐसे ग्रुप के एलिमेंट जो बाकी एलिमेंट के साथ कम्यूट करे, सारे एलिमेंट्स के साथ क्या करे, कम्यूट करे। तो जेड जी के अंदर कैसे एलिमेंट होते हैं जो ग्रुप के सारे एलिमेंट्स के साथ कम्यूट करते हैं, ठीक है, वो होता है सेंटर ऑफ ग्रुप जी। और नॉर्मलाइजर ऑफ कोई एलिमेंट ए क्या होता है कि ऐसे ग्रुप के एलिमेंट जो सिर्फ इस ए के साथ क्या कर, जो मतलब ए के साथ क्या करते हो, कम्यूटेट करते हो। सो एन ए का मतलब क्या होता है, ऐसे एक्स कहाँ के, जी के, जो इस ए के साथ क्या कर रहे हो, कम्यूटेट कर रहे हो, such that A X is equal to X A. तो ये हो जाता है आपका नॉर्मलाइजर ऑफ ए, ठीक है। तो ये होता है आपका क्लास इक्वेशन। ज़रूरी नहीं होता है कि सेंटर में, सेंटर ऑफ जी में स-, आपको पूरा जी मिल जाए कि जो अपने आप के साथ क्या करे, कम्यूट करे। उस केस में आपका जी क्या हो जाएगा, अबिलियन हो जाएगा, है ना। सो एक चीज़ तो क्लियर है कि कुछ ऐसे भी एलिमेंट होंगे जो इस जेड जी में बिलोंग नहीं करेंगे, यानी कि वो कम्यूट नहीं करते होंगे बाकी एलिमेंट से। तो उसी केस के लिए एक क्लास इक्वेशन है कि जो आपका ऑर्डर ऑफ जी होता है, it is equal to order of centre of G plus summation, uh, order of G. It is actually जैसे कि कोशेंट ग्रुप होता है ना, वैसा है, divide by order of N A where A does not belongs to Z G, ठीक है। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि अगर ए जेड जी में नहीं है, कहना का क्या मतलब है कि ए जो है वो ज़रूरी नहीं है कि जी के सारे एलिमेंट्स के साथ क्या करता हो, कम्यूटेट करता हो। तो एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि उस केस में हमारा जो नॉर्मलाइजर होगा वो जी के बराबर नहीं होगा, क्योंकि अगर नॉर्मलाइजर ऑफ ए जी के बराबर होता है तो बाय डेफिनेशन क्या मतलब होगा कि अ, अगर normalizer of A is equal to G होता है तो जी के सारे एलिमेंट्स इस ए के साथ कम्यूट करते हैं। अगर ए जो है वो बाकी सारे एलिमेंट्स के साथ कम्यूट करता है तो ए को जो है जेड जी के अंदर भी होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये मीनिंग है इसका कि अगर A is not belonging to Z G, इसका मतलब ये होगा कि N of A is not equal to G, normalizer of A is not equal to G, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या बता दिया कि आपका जो ये एन ए है ना, ये जी का प्रॉपर सब ग्रुप है, ठीक है। आपका जो एन ए है, uh, it is proper subgroup of G. और हमने, uh, क्या, क्या कहते हैं, कंसिडर करके चले हैं कि जो प्रॉपर सब ग्रुप हैं उसके लिए क्या कंसिडर किया है कि P की पावर m जो है उसके ऑर्डर को डिवाइड नहीं करती है, तो इसीलिए P to the power m does not divide order of N A, क्योंकि ये हम हाइपोथेसिस लेके चले हैं, ठीक है। सो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि कहीं की मतलब यहाँ पे दिमाग ऐसा गुमसा हो जाता है कि भाई, अ, N of A is not equal to G, तो यहाँ से ये कैसे आ गया, ठीक है। N of A is not equal to G मतलब this N of A is proper subgroup, क्योंकि हमें पता है जो आपका सेंटर ऑफ ग्रुप होता है और नॉर्मलाइजर ऑफ ग्रुप हो या फिर सॉरी नॉर्मलाइजर ऑफ सब ग्रुप हो या फिर एलिमेंट हो, ये ग्रुप के सब ग्रुप होते हैं, ठीक है। सब ग्रुप की प्रॉपर्टी होल्ड करते हैं। नॉट इक्वल टू ए का मतलब है कि प्रॉपर सब ग्रुप हो गया। So by hypothesis P to the power m does not divides order of normaliser of A, ठीक है। और यहाँ पे ए क्या है, ए ऐसे एलिमेंट है जो जेड जी में बिलोंग नहीं कर रहे। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। सो, हमें ये तो पता है कि पी का पावर एम किसको डिवाइड कर रहा है, ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड कर रहा है। तो ऑब्वियसली पी का पावर एम जो है, मैं क्या करती हूँ, ऊपर नीचे ऑर्डर ऑफ एन ए और ऑर्डर ऑफ एन ए से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देती हूँ। ये हम कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि ये क्या है, नंबर ही तो है, ऑर्डर क्या होता है, नंबर ही तो होता है, तो कर सकते हैं, ठीक है। So P of M divide, इसको मान लीजिए ए इंटू बी। अब आपको पता है कि कोई भी नंबर जो है वो ए इंटू बी को डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब है या तो वो ए को कर रहा होगा या तो वो बी को कर रहा होगा। लेकिन अभी हमने क्या पढ़ा कि ये जो p to the power m है ये ऑर्डर ऑफ एन ए को डिवाइड नहीं कर रहा है, यानी कि इस बी को डिवाइड नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये है कि ये p to the power m है जो इस पहले पार्ट को है इसको डिवाइड कर रहा होगा। So this implies p to the power m divides order of g divide by order of n of A, ठीक है। सो, uh, ये जो है किसके लिए ट्रू है, where a does not belongs to Z G. तो ये ए कोई भी एक आर्बिटरी एलिमेंट था जो जेड जी में बिलोंग नहीं कर रहा था, तो ये चीज़ होल्ड होती है फॉर ऑल ए जो जेड जी में बिलोंग नहीं कर रहे हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो अगर आ, पी की पावर एम इसको डिवाइड कर रहा है तो ये चीज़ भी क्लियर है कि जो पी होगा ना वो इसको डिवाइड करेगा, है कि नहीं, order of n of A, clear है ना। अगर पी का पावर डिवाइड कर रहा है तो पी भी डिवाइड ही करेगा, सिंपल सी बात है। तो पी जो है इस चीज़ को डिवाइड कर रहा है for all a not belonging to Z G. So हम ये भी कह सकते हैं इसी चीज़ को कि P divide summation, summation of order of G divide by order of N A. ऐसा हो सकता है कि मान लीजिए पी जो है वो ए को भी डिवाइड कर रहा है और पी जो है वो बी को भी डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब ये है कि पी जो है वो ए प्लस बी को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। तो वही चीज़ हमने यहाँ पे भी लगा दी है, क्लियर है ये बात। उसके बाद हमें ये भी पता है कि जो पी की पावर एम है वो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करती है, है ना। तो पी की पावर एम, तो पी का पावर, पी जो है वो ऑर्डर ऑफ जी को भी डिवाइड करेगा, है ना। यहाँ से ये चीज़ भी क्लियर हो गया, अब लिखने को जगह नहीं है। देखो सिंपल सी बात है, अगर पी का power m order of G को डिवाइड कर रहा है तो पी भी जो है ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करेगा, क्लियर है। जैसे यहाँ पे ए प्लस बी के लिए वो वैसे ए माइनस बी के लिए भी होगा, ठीक है। सो पी जो है वो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड कर रहा है। यहाँ से हमने देखा कि पी जो है ये इस बड़े से एलिमेंट को भी डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब ये है कि इन दोनों के डिफरेंस को भी ये डिवाइड करेगा। So P divides order of G minus summation O G divide by O N A where A does not belong to Z G. लेकिन ये है क्या, अगर आप क्लास इक्वेशन को देखो तो मैं इस चीज़ को इस साइड ले जाऊँ तो ये सेंटर का ऑर्डर है, तो इसका मतलब ये है कि P जो है वो सेंटर ऑफ G को डिवाइड करता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी यूज़ होगी कॉची थियरी। कॉची थियरी क्या कहती है कि मान लीजिए कोई ग्रुप है और उस ऑर्डर, उसके ऑर्डर को अगर कोई प्राइम नंबर डिवाइड करता है तो उस केस में एक ऐसा एलिमेंट ज़रूर मिलेगा उस ग्रुप में से जिसका क्या होगा, ऑर्डर वो P हो जाएगा, ठीक है। और इसके आगे हम देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो देखिए अब इसका सेकंड पार्ट हम कहाँ पे छोड़े थे कि एक ऐसा एलिमेंट x इसके इस ZG से ऐसा ज़रूर मिलेगा जिसका ऑर्डर कितना होगा, P होगा। So order of x is equal to P। अब हम क्या करेंगे, इसी x का एक Subgroup बनाएंगे, साइक्लिक Subgroup जो हमने कई बार बनाया है। सो मान लीजिए k is equal to cyclic subgroup जो किससे जनरेट हो रहा है, x से हो रहा है, ठीक है। तो ये किसका Subgroup है, ये ZG का Subgroup है। अब क्योंकि आ, इसका ऑर्डर कितना है, order of x is equal to P, और आपको पता है कि जो साइक्लिक सब, जो साइक्लिक ग्रुप होता है उसमें ग्रुप का ऑर्डर और जिससे वो जनरेट हो रहा है उन दोनों के ऑर्डर क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर जो ऑर्डर ऑफ के है ना वो भी कितना है, P ही है, जो कि क्या है, प्राइम है, ठीक है। और ऐसे केस में हमें पता है कि कोई ग्रुप है उसका कोई Subgroup है जिसका ऑर्डर प्राइम है तो वो नॉर्मल होता है, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो K है ना ये ZG के अंदर नॉर्मल है। अब इसको हमने नॉर्मल लेने के लिए, मतलब इसको नॉर्मल लेने का हमारा क्या मतलब है, ठीक है। सो देखो हम इससे एक क्या बनाने वाले हैं, कोशेंट ग्रुप बनाने वाले हैं, ठीक है। सो यहाँ से हम क्या बनाएंगे, एक कोशेंट ग्रुप बनाएंगे। अब आपका जो सेंटर ऑफ जी होता है वो भी नॉर्मल होता है आपका जो प्रॉपर जी है उसमें, ठीक है। तो ये जो K होगा ये भी G में क्या होगा, नॉर्मल होगा, ओके। सो यहाँ पर हम G बाई K एक कोशेंट ग्रुप बना सकते हैं। कोशेंट ग्रुप किससे बनता है, कोशेंट ग्रुप आपके एक नॉर्मल Subgroup से बनता है जिसके अंदर कोसेट्स का कलेक्शन होता है। क्लियर है? तो क्योंकि K जो है वो G में नॉर्मल है तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये चीज़ वेल डिफाइंड है, ठीक है। ये चीज़ डिफाइंड है, ये चीज़ एग्जिस्ट कर रही है, ऐसा नहीं कि मेरे मन में आया तो मैंने कुछ भी बना दिया, ठीक है। कोशेंट ग्रुप तभी बन सकता है जब आपके पास एक नॉर्मल Subgroup हो, ठीक है। सो नाउ ऑर्डर ऑफ, ये जो चीज़ तो पता है कि आपका जो कोशेंट ग्रुप होगा जी बाई के वो जी का एक प्रॉपर Subgroup है, ठीक है। सो, आ, हम ये चीज़ तो कह सकते हैं कि जो ऑर्डर ऑफ जी बाई के है वो लेस देन होगा ऑर्डर ऑफ जी। तो इससे क्या हो जाएगा कि हमने हाइपोथेसिस ली थी कि जो जी का प्रॉपर, जी से कम ऑर्डर वाले जो Subgroups होंगे उनके लिए ये हाइपोथेसिस क्या होती है, ट्रू होती है।
ठीक है। सो P की पावर m जो है वो ऑर्डर ऑफ g को डिवाइड करता है, तो मैं ऊपर नीचे ऑर्डर ऑफ k को मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकती हूँ। लेकिन हमने क्या लेके चले थे कि इसमें एक हाइपोथेसिस लेके चले थे कि जो प्रॉपर सब ग्रुप है जी का, जैसे कि K जो है वो क्या है, K is proper subgroup of proper subgroup of G। तो इस केस में हम ये लेके चले थे कि जो आपका P का पावर m है ना, ये इस ऑर्डर ऑफ G को डिवाइड नहीं करेगा, ठीक है। तो वही चीज़ अगर P की पावर m आ, इसको डिवाइड कर रही है, ऑर्डर ऑफ G को डिवाइड कर रही है, फिर मैंने इसको इस तरह से लिखा, तो P का पावर m इस पार्ट को डिवाइड नहीं करता है, तो वो किसको करेगा, order of G divide by order of K को डिवाइड करेगा, ठीक है। So P to the power m does not divides K, so this implies P की power m divides this part. अब बाय हाइपोथेसिस थोड़ा ध्यान दीजिए कि हमने ये तो कह दिया कि P की पावर m जो है वो order of G by K को डिवाइड करता है, ये चीज़ यहाँ से आ चुकी है। तो अगर P का पावर m इसको डिवाइड कर रहा है तो P का पावर m minus one भी इसको डिवाइड करेगा, ठीक है, P का पावर m minus two भी करेगा, इससे लेस वाला भी करेगा, है ना। तो हम हाइपोथेसिस लेके चले थे कि अगर ऐसा लेस है, ऑर्डर ऑफ जी से अगर कोई लेस है तो उसके लिए ये जो हाइपोथेसिस है ये होल्ड होती है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आप जी बाय के को एक ग्रुप लेके चलो, ठीक है, अब P की पावर m minus one इसको क्या करती है, डिवाइड करती है, तो P की पावर m minus one के लिए भी ये हाइपोथेसिस होल्ड होगी। तो इस इंडक्शन हाइपोथेसिस से हम ये कह सकते हैं कि इसका एक क्या मिलेगा हमारे पास, सब ग्रुप मिलेगा h by K, such that कि इस h by के का जो ऑर्डर होगा वो कितना होगा, p की पावर m minus one होगा। क्लियर है ये बात? अब ध्यान दीजिए थोड़ा सा यहाँ पे कि अगर h by के वो क्या है, सब ग्रुप है g by के का, तो एक चीज़ तो क्लियर है कि यहाँ पे जो ये h होगा ना, ये k का क्या है, सब ग्रुप है। H क्या होगा, k का सब ग्रुप होगा। क्लियर है? अब देखो हमने क्या कहा कि h by के का जो ऑर्डर है वो p की पावर m minus one है। इसी चीज़ को मैं ऐसा भी लिख सकती हूँ, p की power m divide by p, और आपको पता है ये p किसका ऑर्डर है, ये इस k का ऑर्डर है, है ना। सो, कहाँ पे लिखा था मैंने, order of k is equal to p। So order of k कितना है, p है। ऊपर कौन है, ऑर्डर ऑफ h। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो p की पावर m है ये किसका ऑर्डर है, ये h का ऑर्डर है। So order of h is equal to p की power m। So therefore there exist, कहने का मतलब ये हुआ कि there is exist h subgroup of k such that जिसका ऑर्डर कितना है, p की पावर m है। तो जब हम ये लेके चले सेकेंड केस में कि आपका जो P की पावर m है वो किसी प्रॉपर सब ग्रुप को डिवाइड नहीं करता है, तो उस केस में भी हमारे पास एक ऐसा सब ग्रुप मिलेगा जिसका ऑर्डर कितना है, पी की पावर m है, ठीक है। सो यहाँ पे हमारे sylow first theorem का जो स्टेटमेंट है, जो प्रूफ है, वो होल्ड होता है। क्लियर है? इससे रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल देखेंगे, इसी चीज़ को और अच्छे से समझेंगे in the next video lecture, क्योंकि इसी से जो है करोलरीज भी आती है। जैसे कि हमने ये कहा था ना कि sylow पी ग्रुप की हमने डेफिनेशन देखी, तो वो कैसे इस थ्योरम से रिलेटेड है वो हम देखेंगे in the next video lecture.